दोस्तों, आज मैं बहुत ही सीरियस मूड में इस वीडियो को बना रहा हूँ। इस वीडियो को ना मैं आज मैं आपको सब्सक्राइब करने के लिए कहूँगा और ना ही इस वीडियो को मैं लाइक करने के लिए कहूँगा। लेकिन मैं जो भी आज आपसे एक सवाल कर रहा हूँ, इसका दिल पर हाथ रखकर जवाब दीजिएगा। क्या आप अपने मम्मी, पापा, दादा, दादी, नाना, नानी, चाचा, चाची से कितना प्यार करते हैं? सही सही जवाब दीजिएगा दोस्तों। आपका जवाब होगा बहुत या खुद से ज़्यादा। लेकिन आपने जो जवाब दिया, यह वीडियो देखने के बाद ज़रूर सोचिएगा दोस्तों कि आपने जो जवाब अभी दिया, क्या आप उनसे उतना प्यार करते हैं या नहीं। आइए दोस्तों, वीडियो पर आते हैं। आज कोरोना महामारी का समय चल रहा है दोस्तों। पिछले डेढ़ वर्षों से हम लोग इस महामारी से लड़ रहे हैं दोस्तों। लेकिन एक समय ऐसा लगा दोस्तों कि ये महामारी हमारे देश से चला गया, लेकिन फिर ये वापस आया है और बहुत ही विराट रूप लेके आया है। आज ये महामारी 40 वर्ष से ऊपर के व्यक्ति पर बहुत ज़्यादा अटैक कर रहा है। सभी के घर में आज कोई ना कोई 40 वर्ष से ज़्यादा का होगा दोस्तों। दोस्तों, आज उनको हमारी ज़रूरत है। दोस्तों, आज भी वो काम पर जा रहे हैं दोस्तों। अपने दैनिक कामों को इस महामारी के समय भी घर से बाहर निकलकर या घर में रहकर काम को कर रहे हैं दोस्तों। दोस्तों, उनके ऊपर इतनी सारी जिम्मेवारियां हैं। किसी को अपनी बेटी की शादी करनी है, किसी को अपने बच्चे के स्कूल कॉलेज की फीस को देना है, घर के खर्चों को चलाना है। इतनी बोझ के तले दोस्तों, जो हमारे घर में 40 वर्ष से ज़्यादा के बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, वो अपने सेहत का ध्यान नहीं रख पाते दोस्तों। दोस्तों, याद कीजिए एक समय जब हम बच्चे थे, उन्होंने हमारे लिए रात रात भर जगकर हमें चलना सिखाया, पढ़ना सिखाया। याद कीजिए वो दिन जब आपको उंगली पकड़ के पहला दिन स्कूल छोड़ने के लिए गए थे हमारे माता पिता या बड़े भाई बहन, चाचा चाची, दादा दादी, जो भी हो दोस्तों, याद कीजिए उस दिन को। आज हम लोग ऐसे ही बड़े नहीं हो गए दोस्तों। दोस्तों, आज उनको हम लोगों की ज़रूरत है। दोस्तों, हम लोग थोड़ा सा उनका टेक केयर इस महामारी के समय कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, सोचिए, अगर आज वो हमारे बीच नहीं रहे तो कैसा होगा, कैसा घर लगेगा, कैसा आपका लाइफ होगा, हम लोगों का लाइफ होगा जब हमारे बुजुर्ग हमारे बीच से चले जाएंगे। तो इसलिए अभी भी समय है दोस्तों, हमें उनके सेहत का ध्यान रखना चाहिए। और यह वही लोग हैं जो हमें इस दुनिया को दिखाए हैं। दोस्तों, ज़्यादा नहीं बोलूँगा। आज आप यूट्यूब में, न्यूज़ में, पेपर में, अखबार में, सोशल मीडिया का समय है दोस्तों। अब देख रहे हैं कि अस्पताल में बेड नहीं मिल रहे हैं। आज मैं दुमका टाउन का बात बता रहा हूँ, दुमका में डॉक्टर नहीं मिल रहे हैं, दवा नहीं मिल रही है, दवा के लिए लाइन लगाना पड़ता है दोस्तों। आपने तो बहुत न्यूज़ में देखा होगा कि शमशान में शव जलाने के जलाने के लिए जगह नहीं मिल रहे हैं दोस्तों। दोस्तों, ये कोरोना जो है 40 वर्ष के व्यक्ति पर या उससे ज़्यादा के व्यक्ति पर बहुत ज़्यादा अटैक कर रहा है। इसके किसी भी प्रकार के लक्षण नज़र नहीं आते हैं। व्यक्ति अचानक दोस्तों छाती दर्द से, चक्कर आने से, उल्टी आने से, कोई सर्दी खांसी नहीं, कोई बुखार नहीं आ रहा है दोस्तों। अब देखिए न्यूज़ चैनल को उठा के अपने आसपास देखिए दोस्तों, मृत्यु दर बढ़ गया है। अचानक लोग दुनिया छोड़ के जा रहे हैं दोस्तों। कल हमारे शिकारी पाड़ा महाविद्यालय के एक शिक्षक निर्भय कुमार झा जी अचानक छाती में दर्द होने से दुनिया को छोड़ के चले गए दोस्तों। दोस्तों, हमारे मोहल्ले में तीन चार लोग अचानक चले गए, सभी चालीस वर्ष से ज़्यादा के थे दोस्तों। दोस्तों, अभी भी समय है, अभी अगर हम थोड़ा सा उनको टेक केयर करेंगे जो उन्होंने बचपन में हमारे लिए किया था, आज उनको हमारी ज़रूरत है। वो जिम्मेवारी के तले दबे हुए हैं दोस्तों, उनको थोड़ा सा टेक केयर की ज़रूरत है। आप युवा हैं, उन्हें सुबह उठाइए, मॉर्निंग वॉक पर ले जाइए, मॉर्निंग वॉक पर आधा घंटा उनको चलाइए, या नहीं तो घर में ही कसरत कराइए। चाहे आपके पापा हो, दादा हो, चाचा हो, चाची हो, बड़े भाई हो, बहन हो, उनको बोलिए कि हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, आइए, आपके लिए ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों, आज एक आयुर्वेदिक दवा है जो बाबा रामदेव द्वारा बताया गया, मैं नहीं बता रहा हूँ। गिलोय। गिलोय एक पौधा का नाम है जिसको संस्कृत में अमृता कहते हैं। ये आपके घर के आसपास होगा। अगर आप इसके बारे में जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं जानते हैं तो मैं नीचे वीडियो के लिंक में बाबा रामदेव का डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा। गिलोय क्या है, कहाँ फ़ायदा करता है। बहुत सारे घरों में शुगर की बीमारी होती है चालीस वर्ष से ज़्यादा लोगों को, उनके लिए कोरोना और भी खतरनाक है दोस्तों। दोस्तों, उसमें गिलोय क्या काम करता है बाबा रामदेव के द्वारा बताया गया है और उसका जूस आप घर में कैसे बना रहे हैं दोस्तों, कैसे बना सकते हैं दोस्तों, वह भी बाबा रामदेव ने बताया। उसका भी लिंक मैं नीचे वीडियो में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। दोस्तों, उस गिलोय को अपने आसपास खोजिए, लाइए। सुबह जब कसरत करके मम्मी पापा आपके जो भी बुजुर्ग घर में हैं आते हैं तो उनको उस गिलोय का जूस अपने हाथों से बना कर दीजिए दोस्तों। बहुत कड़वा है दोस्तों, अगर कड़वा लगे तो उसमें शहद मिला दीजिए। सारा बाबा रामदेव ने बताया है, मुझे बताने की जरूरत नहीं दोस्तों। दोस्तों याद कीजिए, जब हम लोग बच्चे थे, हम लोगों के लिए मम्मी पापा दूध का बोतल लेके हम लोग को पिला के बड़ा किए दोस्तों। दोस्तों क्या हम उनके लिए एक कप सुबह गिलोय नहीं बना सकते जो उनके इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाएगा? क्योंकि काम करते करते उनका शरीर जो है बोझ के तले कमज़ोर हो चुका है। उसके बाद दोस्तों उनको दो प्लेट फल खाने के लिए दीजिए। फल में संतरा, सेब, पपीता, ये सब दे सकते हैं और बहुत कुछ फल है जो यूट्यूब में बताया गया है वीडियो में, आप देखिए, उनको दीजिए। हरा सब्जी दीजिए। जब भी पीने के लिए पानी दीजिए, गर्म करके दीजिए। सुबह शाम अपने सामने गर्म पानी में नमक डालकर गार्गिल करवाइए। आज उनको हमारी ज़रूरत है दोस्तों। दोस्तों ज़्यादा मैं इस पर नहीं बोलूँगा। अगर आप ये सब करते हैं अपने घर के बुजुर्गों के लिए तो बहुत अच्छी बात है, आप उनसे सही में प्यार करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो अभी से शुरू कीजिए, क्योंकि वो हैं तो हम हैं, अगर वो नहीं है तो हमारी कोई विरासत नहीं, कोई औकात नहीं, कोई पहचान नहीं। चालीस वर्ष से ज़्यादा के व्यक्ति किसी भी प्रकार का नशा करते हैं, चाहे वो सिगरेट हो, खैनी हो, गुटखा हो, शराब हो, दोस्तों उन्हें रोकिए, उन्हें मना कीजिए, उन्हें समझाइए, क्योंकि ये डायरेक्ट हमारे इम्यूनिटी सिस्टम और हमारे लंग्स यानी फेफड़े को इफ़ेक्ट करता है, जो उनके लिए नुकसानदेह है। जब उन्हें प्यार से समझाएंगे, उनसे मिन्नतें करेंगे। एक समय याद कीजिए दोस्तों, जब हम बच्चे में कोई गलत काम करते थे, मम्मी पापा हमें कितने प्यार से समझाते थे। आज वो रिटर्न करने का समय आ गया है दोस्तों। जागिए दोस्तों, जागिए, कहाँ सोए हुए हैं। थोड़ा सा मम्मी पापा अपने बुजुर्गों के लिए समय निकालिए। अगर ये वीडियो आपको कहीं भी दिल में छुआ हो दोस्तों, इसे शेयर कर दीजिएगा, ताकि और युवा अपने माता पिता, अपने बुजुर्गों के प्रति जाग जाए और उनको सुरक्षित रख सके। धन्यवाद।